ये आजकल Roman reigns का smackdown में पता कैसे यूज हो रहा है? ये कुछ कुछ वैसे ही है जैसे कभी कभी होता नहीं कि हमारे घर में कोई चीज़ आई है खाने के लिए, लेकिन शायद अभी वो भगवान को प्रसाद में चढ़ाने या फिर मेहमानों के आने तक का वेट करना है, तो हम क्या करते हैं, हम सिर्फ उसकी स्मेल लेते हैं कि अच्छा ऐसा टेस्ट करेगा, तब तक वैसे मजे लेते हैं हम। तो ऐसे ही Roman reigns का यूज हो रहा है। शो पर आते तो नहीं है, लेकिन इतनी बार उनको प्लग करते हैं कि भाई शायद कोई सुपरस्टार जो शो पर है उसको भी इतनी बार नहीं मेंशन करते होंगे शो पे। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज ये smackdown के शो के बारे में, कैसा था शो उसके बारे में एंड में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो शो की स्टार्टिंग है हमको Kevin Owens and Sami Zayn के साथ देखने को मिलती है, जो कि हमारे undisputed WWE tag team champions. यहाँ पर आकर Kevin Owens and Sami Zayn यही बात करते हैं कि कैसे इतनी सारी चीजें इतनी जल्दी उनके साथ होगी कि उनको प्रोसेस करने में सारा टाइम लग रहा है। इसके बाद फिर उन्होंने ये भी कहा कि आ, मतलब वो अपने रेन के बारे में बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम उसको डिफेंड करेंगे इधर जाके उधर जाके। ड्राफ्ट के बारे में उन्होंने बात करी कि कैसे ड्राफ्ट जो है काफ़ी अनप्रेडिक्टेबल होता है, कुछ भी हो सकता है। मुझे ये समझ नहीं आया जब केविन ओवेंस ने बोला ना कि कुछ भी हो सकता है, तो उससे वो कहना क्या चाह रहे हैं, क्योंकि सैमी ज़ेन smackdown के सुपरस्टार हैं, केविन ओवेंस रॉ के सुपरस्टार हैं, दोनों सुपरस्टार अब एक साथ है, टैग टीम हो चुकी है, Undisputed Tag Team चैंपियंस हैं। और अगर किसी एक जगह ड्राफ्ट हुए भी तो एक जगह ही होने वाले हैं, क्योंकि ये टीम है। और उसके बाद भी कौन सा अब तक ड्राफ्ट या जो भी चल रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू का अलग अलग रोस्टर जो चलता है रॉ smackdown का, इसको अभी तक फॉलो किया जा रहा है। तो फिर किस बात के अनप्रेडिक्टेबल होने की बात कर रहे हैं केविन ओवेंस से, मुझे नहीं पता कि इससे कैसे Kevin Owens and Sami Zayn को फर्क पड़ सकता है। ये थोड़ा सा ड्राफ्ट समझ के बाहर भी है मेरे अभी, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि ड्राफ्ट की ऑफिशियल जो अनाउंसमेंट है वो हो चुकी है। 28 अप्रैल का जो smackdown का एपिसोड है और 1 मई का जो मंडे नाइट रॉ का एपिसोड है, वहां पर आपको ड्राफ्ट देखने को मिलेगा। सबसे पहले smackdown में और उसके बाद वो कंटिन्यू करेगा रॉ पे। 8 तारीख के जो अपडेट आ रही थी कि जैक्सनविल में डब्ल्यू डब्ल्यू कर सकती है मंडे नाइट रॉ में, वो सिर्फ रूमर्स ही रह गए, एक्चुअल डेट जो है अब हमको पता चलती है। अब मैंने थोड़ी इधर उधर की बातें कर दी, अब आते हैं मेन उसी टॉपिक के ऊपर। उसोस ने यहाँ पर आकर जो है कन्फ्रंट किया Kevin Owens and Sami Zayn को, कन्फ्रंट तो नहीं किया, बेसिकली खड़े हुए थे वो रैंप पे। और इसके बाद यहाँ पे बातें चल रही है कि कैसे अभी तो तुम 2 हफ्ते से ही चैंपियन बने हो, हमारे पास 2 साल का है ना प्रेशर होता है इसको इसको झेलने का। सैमी ज़ेन यहाँ पर ट्रोल कर देते हैं उसोस को और कहते हैं हाँ प्रेशर तो हो गई भाई, क्योंकि तुम्हें हर हफ्ते जाके रिपोर्ट भी तो करना होता है अपने डैडी Roman reigns को। उसके बाद सैमी ज़ेन यहाँ पर आकर जे उसो के बारे में ये बात करते हैं कि मुझे सैम जैसा जे उसो कर रहा भाई देखो एक कैसी हरकत है, इसको पता है कि सब कुछ गलत है लेकिन फिर भी अच्छा दिखाने की कोशिश कर रहा है। जैसे कि क्या हमें नहीं पता कि Roman reigns को कितना ज्यादा गुस्सा होगा तुम्हारे ऊपर क्योंकि तुम दोनों चैंपियनशिप हार गए हो, solo Sikoa ऑलमोस्ट तुझे मारने भी वाला था, ऐसे करके वो बातें कर रहे हैं। और ये जो सारी चीजें हैं वो लीड करती हैं कि आपस में जाके लड़ें। अब थ्री ऑन टू वाली सिचुएशन है क्योंकि उसोस के साथ solo Sikoa भी होते हैं, तो ऐसे में मैट रिडल यहाँ पे आते हैं और मैट रिडल ने आकर जो नंबर्स गेम है उसको इक्वल किया। एंड then and में हमको Solo Sikoa and Matt Riddle के ऊपर फोकस देखने को मिला क्योंकि solo Sikoa को वहां से उसोस को घसीट के लेके जाना पड़ता है। और आज के शो के मेन इवेंट के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू ने जो मैच बुक किया है वो है Solo Sikoa versus Matt Riddle के बीच, और इसके बारे में बात करेंगे मेन इवेंट में। लेकिन इसके बाद गाइस हमको शो पर LA Knight versus Xavier Woods का मैच देखने को मिलता है। और क्योंकि अभी जो एलए नाइट है उनको डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसा तो दिखाती कि भाई कोई ऐसा सुपरस्टार नहीं है, वो इधर उधर भले उनकी अच्छी बुकिंग ना भी हो रही हो लेकिन फिर भी थोड़ा सा उनको प्रोटेक्ट किया जाता है। लेकिन आज ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि पीछे से आके एक्सेवियर वुड्स ने उनको पिन कर दिया और मैच में उनको विक्ट्री मिल गई है। अभी बताया जा रहा है कि ये सारे एक प्रोसेस का पार्ट है। एलए नाइट आने वाले टाइम में, आने वाले कुछ हफ्तों में, कुछ महीनों में कुछ अलग लेवल के सुपरस्टार बनने वाले हैं। तो देखते हैं किस तरीके से वो चीज़ें आगे एलए नाइट के लिए शेप लेती हैं। इसके बाद गाइस हमको शो पर जजमेंट डे देखने को मिलती है और यहाँ पर डेमियन प्रीस्ट ने आकर बात करी बैड बनी के बारे में, और क्योंकि बैकलैश में चांसेस हैं, जो रूमर्ड कार्ड के अंदर मैच है वो है बैड बनी और साथ में होंगे रे मिस्टीरियो और उधर Dominik Mysterio and Damian Priest. इसके बाद क्या होता है, एल डब्ल्यू ओ यहाँ पर आती है एंड then ये जो है मैच सेटअप हो रहा होता है Santos Escobar versus Damian Priest के बीच में। रिंग साइड पर जो है इनके आपस के खुद के बंदे भी हैं और इवेंचुअली जो मैच का रिजल्ट निकलता है वो कुछ ऐसा निकलता है जब साउथ ऑफ हेवन फिनिशर लगा के इस मैच में डेमियन प्रीस्ट जीत गए। लेकिन हमको बाद में रे मिस्टीरियो भी देखने को मिलते हैं जिन्होंने डोमिनिक मिस्टीरियो को आके बजाने की कोशिश करी, बजा भी दिया होता है ऑलमोस्ट। इनके बीच में जो है पंचेस एक्सचेंज होते हैं, लेकिन जो रिया रिप्ली और डेमियन प्रीस्ट उन्होंने आके जो डोमिनिक मिस्टीरियो को बचा लिया। तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है कि जजमेंट डे भाई दोनों शोज के ऊपर छाई हुई रहती है। भले ही इनको ऐसा नहीं कह सकते बिल्कुल मेन स्पॉट दिया जा रहा है, लेकिन मिड कार्ड में इन्होंने बहुत बढ़िया काम किया हुआ और फैक्शन है तो फिर अपने आप में वैसे ही स्पेशल बन जाती है। फिन बैलर हालांकि हमको यहाँ पर नहीं देखने को मिले। इसके बाद गाइस हमको बैक स्टेज से ब्लड लाइन का सेगमेंट दिखता है जहाँ पे पूरी ब्लड लाइन होती है एक्सेप्ट Roman Reigns. लेकिन हाँ, जिसमें मैंने कहा नहीं वीडियो के स्टार्ट में, जितनी बार Roman Reigns को प्लग कर सकते हो उतनी बार प्लग करने की कोशिश की जाती है। यहाँ पे बात हमको ये पता चली कि ये बात Roman Reigns पहुंचाना चाहते हैं solo Sikoa तक कि क्योंकि ऊसोस की डिसरिस्पेक्ट हुई है तो एफा की डिसरिस्पेक्ट हुई है, सीका की हुई है, सबकी हुई है, इसकी हुई है, उसकी हुई है। Solo Sikoa कहते हैं रुक जाओ। उन्होंने ऐसे वैसे बहुत कम माइक पे बोलते हैं, लेकिन उन्होंने पॉल हेमन को रोक के बोला कि मैं कर लूंगा, मैं जाके इस चीज़ को देख लूंगा। तो मतलब solo Sikoa आज के मैच के लिए काफी कॉन्फिडेंट है, ये बात हमको बैक स्टेज से पता चलती है। इसके बाद गाइस शो पर लिव मॉर्गन, रकेल रॉड्रिगेज का सेलिब्रेशन दिखता है। एंड यार देखो, ऐसा नहीं है कि विमेंस डिवीजन वाले मैचेस या फिर विमेंस डिवीजन के अंदर इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन मजा है नहीं यार यहाँ पे बिल्कुल भी। काफी बोरिंग सा है, काफी मसाला है, कुछ है नहीं। चेल्सी ग्रीन सोनी डेविल ने आकर इंटरप्ट किया, उसके बाद इन्होंने ब्रॉल करी और अब ये मैच भी सेटअप कर लेंगे। तो बस पता नहीं यार, मतलब बहुत बोरिंग सा है ये। ये नहीं कह रहा कि भाई विमेंस डिवीजन है इसलिए है, सच में यहाँ पे मुझे ऐसा कुछ एलिमेंट नजर नहीं आ रहा। बस हाँ, रकेल रॉड्रिगेज और लिव मॉर्गन चैंपियन बन गई तो फिर उसमें ही अगर खुश होना है तो फिर खुश हो सकते हो, उसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। अगली चीज गाइस शो पर थी Shinsuke Nakamura का smackdown पर रिटर्न, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने पहले से अनाउंस किया हुआ था। Shinsuke Nakamura जब आए और उन्होंने जो आज पूरा ऑल ब्लैक सा पहना हुआ था, मुझे तो ऐसा लगा कि ये नाकामुरा नहीं है कोई और बंदा है, इसके बाद नाकामुरा आएंगे, लेकिन एक्चुअल में वही नाकामुरा थे, क्योंकि यूजुअली वो काफी तड़कते भड़कते कलर में आते हैं, लेकिन आज थोड़ा सा वो चीज़ नहीं थी। नाकामुरा आए, क्राउड उनको काफी एनर्जेटिक है, उनके लिए बेफेस वाला उनको रिएक्शन मिल रहा, सब कुछ सही है नाकामुरा के लिए। मैट कैप मॉस के साथ उनका शो पर मैच हुई, मैंने आपको कल वाली वीडियो के अंदर ही बता दिया था। एंड ऑब्वियसली इस मैच में नाकामुरा को ही जीतना था, बहुत आसानी से वो जीते, ऐसा लगा भी नहीं कि कुछ मैड कैप मॉस थ्रेट पोस्ट कर भी रहे हैं एंड में अपना फिनिशर लगा के किनशासा लगा के उन्होंने जो इस मैच में विक्ट्री ले ली है। और अब नाकामुरा किसी बड़ी चीज़ की तरफ राइज कर रहे हैं, क्योंकि बैक स्टेज हमको Karrion Kross and Scarlett Bordeaux देखने को मिलती हैं, जहां पर स्कारलेट बूड्रो के हाथ में जो कार्ड था उस कार्ड में Shinsuke Nakamura थे। तो यहाँ से जो राइवलरी है Karrion Kross and Shinsuke Nakamura की वो होने वाली है शुरू। इसके बाद गाइस हमको शो पर बैक स्टेज ये दिखता है कि जो वाइकिंग रेडर्स हैं उन्होंने बैक स्टेज तोड़ दिया है ब्रॉन स्ट्रोमैन एंड रिकोशे को। वाइकिंग रेडर्स जो है अगेन वही मोमेंटम मिलता है, उनकी गाड़ी फिर उतर जाती है ट्रैक से, यही चल रहा है अभी। ब्रॉन स्ट्रोमैन रिकोशे भी काफ़ी टाइम से टीम में है। अब मैं चाह रहा हूँ कि ब्रॉन स्ट्रोमैन अलग हो जाएं, क्योंकि उनका कैरेक्टर से समझ में नहीं आ रहा मुझे अभी, लेकिन अभी तो ऐसा लग रहा है कि इनकी जो टैग टीम वाली फ्यूड है वो यहाँ से बिल्ड हो रही है। शो के मेन इवेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर मैच आता है solo Sikoa वर्सेस रिडल के बीच में। मैच स्टार्ट होने से पहले फिर Roman Reigns यहाँ पे प्लग किए जाते हैं। पॉल हेमन ये कहते हैं कि Roman Reigns से बात हो गई है, सब कुछ सेट है, दो हफ्ते में ऊसोस अपनी चैंपियनशिप वापस ले लेंगे Kevin Owens and Sami Zayn से, क्योंकि इनका होने वाला Undisputed Tag Team Titles के लिए match and Sami Zayn and Usos हारने वाले हैं, मतलब वो मैच लूज करेंगे क्योंकि Roman Reigns भी अपने जो पेशेंस है वो लूज कर रहे हैं Sami Zayn and Kevin Owens के लिए। तो ऐसा करके फिर से Roman Reigns को मेंशन किया गया यहाँ पे। अब बात करते हैं solo Sikoa एंड रिडल के मैच की, तो रिंग साइड पर Kevin Owens and Sami Zayn होते हैं और साथ में ऊसोस भी होते हैं, लेकिन रेफरी को पता चल जाता है भाई ये यहाँ पे पक्का कुछ झोलबाजी करेंगे, तो इनको पहले यहाँ से मैच से निकाल दो। उसके बाद सो, solo Sikoa रिडल अपने मैच को कंटिन्यू करते हैं। मैच में एक पॉइंट पर ऊसोस आ जाते हैं और Kevin Owens and Sami Zayn भी उनको देख के आ जाते हैं, फिर वो आपस में ही लड़ रहे हैं। रिडल ने पता नहीं क्या सोच के ऊसोस के ऊपर मूव करने की कोशिश करी, जो कि वो कर भी लेते हैं, लेकिन उसके बाद जब वो रिंग में गए तो solo Sikoa अपने समोअन स्पाइक के साथ तैयार थे। उसके बाद उन्होंने जो है पटक के रख दिया और मैच में जो हार है वो हो चुकी है रिडल की। अभी मन नहीं भरता solo Sikoa का। Solo Sikoa कमेंट्री टेबल पर उनको लेके जाते हैं और कमेंट्री टेबल पर जाके उन्होंने उनको स्पिनिंग सोलो लगाया और उसके बाद जो पूरी कमेंट्री टेबल है वही उनके ऊपर पलट दी। और उसके बाद Kevin Owens and Sami Zayn देखने आते हैं भाई हमारा भाई बंधु सही है फिर नहीं, क्योंकि केविन ओवेंस ने पहले एडवाइस दी थी भाई solo Sikoa ने तेरे को पहले भी तोड़ा हुआ है, इस बार मैं चाहता हूँ कि तू उस तरीके से तोड़े जैसे उसने तुझे तोड़ा था, लेकिन एक बार फिर से तो यहाँ पर टूटना फूटना रिडल के साथ ही हो गया है। और गाइस ये smackdown का शो था, मेरे हिसाब से ये बिल्कुल अच्छा शो नहीं था, इसको लाइव देखने के तो भाई तुम्हारी आफत आ जाएगी। लेकिन गाइस मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें बताता हूँ आज के शो के बाद जो चीज़ें हैं। ड्रू मैकेंटायर ने गाइस अपनी जो पूरे ट्विटर की प्रोफाइल है उसको ब्लैक कर लिया, आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हो। यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू के जो भी मेंशन थे एक्सेप्ट उनके यूजर नेम में डब्ल्यू डब्ल्यू का नेम है, सब कुछ यहाँ पे हट चुका है। अभी हमको ये पता है कि ड्रू मैकेंटायर से क्या, फिर उनको एडब्ल्यू में जाने की भी बात चलती है, मुझे ऐसा लगता तो नहीं होने वाला, लेकिन कुछ तो मिस्टीरियस चीज़ चल रही है ड्रू मैकेंटायर के साथ में, वो हम फिगर आउट करेंगे आने वाले टाइम में। बट अभी मुझे इतना भी कुछ सीरियस नहीं लग रहा, कुछ तो है, कुछ तो चल रहा है, लेकिन क्या है एग्जैक्टली अभी वो समझ नहीं आ रहा। और गाइज आपको ये बात मैं कंफर्म करके बता सकता हूँ according to ring side news कि Roman Reigns compete करने जा रहे हैं नाइट ऑफ चैंपियंस में। डब्ल्यू डब्ल्यू ने जो सऊदी अरेबिया के लिए शो बुक किया है वहां पर Roman Reigns शो पर कंपीट करेंगे। एंड कंपीट करने का मतलब ऑब्वियसली वो अपने जो टाइटल्स है उनको डिफेंड कर सकते हैं क्योंकि नाइट ऑफ चैंपियंस है। तो ये एक काफ़ी अच्छी बात है कि चलो Roman Reigns को अभी तो सिर्फ smackdown में स्मेल लेने का मौका मिला, लेकिन हाँ जो पूरा फूड है वो सर्व किया जाएगा <laughs> नाइट ऑफ चैंपियंस में।
WWE के पास यही तरीका है Roman reigns का नाम लेने का, ताकि उनको शोज़ के ऊपर कुछ तो अटेंशन मिल सके। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो and see you guys in my next video.